वाले हैं engineering mechanics 2019 इवेंट का क्वेश्चन, ओके, जो कि 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, उसका आज हम लोग सोल्यूशन करने वाले हैं engineering mechanics का। ओके, इससे पहले चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। ओके, चलिए हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। ओके, यही सारे क्वेश्चन आपको दो हज़ार उन्नीस के इवेंट में पूछा गया था। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या, support ऑफ बीम में बी, यहाँ पर देखिए तो एक में दिया है हिंज support, बी में दिया रोलर, डी में दिया ऑल ऑफ the above, सी में दिया फिक्स। तो इसका क्या हो जाएगा जी करेक्ट आंसर। तो इसमें देखिए support हिंज support भी होता है, रोलर support भी है, फिक्स support. तो इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा जी correct answer, all of the above. यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग स्टार करेंगे, इसको याद करेंगे। ओके, यहाँ पर देखिए branch of mechanic which related to body in motion without any reference to the force, मतलब कोई बॉडी मोशन में हो लेकिन हम लोग फोर्स का कंसीडर नहीं करेंगे तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जिसका आप लोग आंसर दीजिए सेकंड का, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, काइनेमेटिक बोलते हैं। ऑप्शन नंबर बी होगा जी करेक्ट आंसर। स्टैटिक में क्या होता है कि बॉडी रेस्ट में रहता है, ओके, इसको हम काइनेमेटिक बोलते हैं, बी होगा करेक्ट आंसर। यहाँ पे देखिए couple is formed by, couple जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार आपको आ सकता है। ओके, कपल का प्रॉपर्टी याद कीजिएगा, कपल क्या है वो, तो कपल क्या है, कपल एक टू अनलाइक फोर्स है। ओके, और इसका देखिए क्या हो जाएगा जी correct answer, unlike parallel force, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, तो ये होगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए चौथा का क्या है, S I unit of force, force का एस आई यूनिट क्या होता है, तो फोर्स का एस यूनिट क्या होता है जी, न्यूटन होता है, आप लोग जानते ही होंगे। डी होगा जी करेक्ट आंसर। बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। वेक्टर क्वांटिटी है, इनमें से बताए वेक्टर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी में क्या होता है, तो वेक्टर क्वांटिटी में मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों होता है, तो ऑप्शन नंबर सी होगा correct answer, both A and B. Okay, देखिए six number question, the set of the force whose the resultant is zero are known as, यानी रिजल्टेंट जीरो है तो फोर्स क्या होगा, तो फोर्स क्या इक्विलिब्रियम में होगा तब उसका रिजल्टेंट जीरो आता है। ओके, हम लोग जानते हैं ना सिग्मा एफ एक्स बराबर जीरो और सिग्मा एफ वाई बराबर जीरो, यह एक इक्विलिब्रियम का कंडीशन है। देखिए the number of reaction component possible at hinge support, hinge support of general loading, hinge support में कितने रिएक्शन होते हैं, तो हिंज support में हमेशा दो रिएक्शन होते हैं, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। यदि कोई इस प्रकार का बीम है और हिंज support इसमें लगा हुआ है तो इसमें दो रिएक्शन होते हैं। ओके, तो इसको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा करेक्ट आंसर। एक होता है बाहर का रिएक्शन, एक होता है हॉरिजॉन्टल रिएक्शन।
देखिए क्वेश्चन नंबर देखिए एट में देखिए a beam which is hinge at one end roller at other end known as, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक बीम है, एक बीम पर आपको हिंज support लगा हुआ है और दूसरा बीम पर क्या रोलर support लगा, तो उस बीम को हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे सिंपली सपोर्टेड बीम। हम लोग जानते हैं सिंपली सपोर्टेड बीम में कोई बीम रहता है, एक बीम एक एंड पर आपको हिंज लगा रहता है, दूसरे एंड पर रोलर support लगा हुआ रहता है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, simply support beam. Option number D होगा जी करेक्ट आंसर। नाइन में देखिए एंगल ऑफ द फ्रैक्शन दिया गया है phi, and angle of the repose दिया गया है अल्फा हैज द रिलेशन, तो हम लोग पता है कि ये दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में है जी इक्वल, तो बी होगा जी करेक्ट आंसर। देखिए तो S I unit of the coefficient of friction, coefficient of friction का एस आई यूनिट क्या होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन का एस आई यूनिट नहीं होता है, ओके, जिसको हम लोग म्यू से सूचित करते हैं, ओके। एफ बराबर क्या होता है, म्यू होता है और आर होता है। आर क्या नॉर्मल रिएक्शन है, एफ क्या फ्रिक्शन फोर्स है, ओके। देखिए I mu coefficient of friction, यहाँ पर देखिए the coefficient of the friction between point of contact of the two body is zero point five seven seven then angle of the friction. तो इसको टेन इनवर्स ये वाला करके आप लोग कर दीजिएगा तो इसको आपको निकल जाएगा, तो इस आपको फोर्टी फाइव निकलेगा, तो ऑप्शन नंबर बी होगा जी करेक्ट आंसर। देखिए क्वेश्चन नंबर देखिए बारह number, static friction is then dynamic friction, तो क्या होता है, लेस देन होता है, मोर देन होता है, क्या होता है बताइए आप लोग। तो ये जो होता है लेस और मोर दोनों होता है, सी होगा करेक्ट आंसर, क्योंकि इसमें बोल रहे हैं डायनेमिक, ओके। देखिए the centroid of the triangle, the centroid of triangle where H is the perpendicular distance of the apex from base. Base के अपेक्स पूछ रहा है ना, तो बेस के अपेक्स पूछेगा तो टू एच बटा थ्री फ्रॉम इट्स अपेक्स हो जाएगा, बेस क्या हो जाएगा एच बटा थ्री हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी होगा इनमें से दोनों। देखिए centroid of the semi circle, ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है। सेमी सर्कल आए बस आपको कुछ नहीं, फोर आर बटा थ्री पाई आपको मार देना है, तो चौदह का क्या हो जाएगा डी। पूरा क्वेश्चन पढ़ते रेडियस आर दिया गया है, from its base at the distance, तो फोर आर बटा थ्री वाई, जो बड़ा है उसको ऊपर रखेगा, जो छोटा है उसको नीचे रखेगा, ऊपर रख आर रखेंगे नीचे वाई रखेंगे। ऑप्शन नंबर डी होगा जी करेक्ट आंसर। देखिए पंद्रह number, the centre of the gravity of the solid right circular cone line on its axis at hinge height of above the base, तो इसका क्या हो जाएगा जी करेक्ट आंसर। पंद्रह का क्या हो जाएगा सी होगा, एच बटा क्या हो जाएगा फोर होगा जी करेक्ट आंसर। देखिए सोलह number, which of the following scalar quantity, बताइए इनमें से कौन सा स्केलर क्वांटिटी है।
वेरी सिंपल सा क्वेश्चन है। तो स्केलर क्वांटिटी क्या होता है, मास क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, और एक्सेलरेशन वेलोसिटी फोर्स का यह एक वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन मास क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए ये machine is said to be reversible. Reversible machine का क्या होता है, पचास प्रतिशत से क्या अधिक रहना चाहिए या कम रहना चाहिए, ग्रेटर देन पचास प्रतिशत से अधिक रहना चाहिए, तो यानी ऑप्शन नंबर ये होगा जी करेक्ट आंसर। सौ परसेंट रहेगा तो क्या हो जाएगा, आइडियल मशीन होता है सौ परसेंट। ओके, हमेशा याद रखेंगे। ये मशीन इस साइड भी आइडियल, आइडियल देखिए यहाँ पर पूछ दिया गया है, जो इससे पहले हम बताए थे आइडियल में क्या होता है जी सौ परसेंट, यहाँ पर देख लीजिए। तो चलिए इसको आप लोग लिख लेंगे सौ परसेंट। ओके, तो आइडियल में सौ परसेंट होता है efficiency. Velocity ratio of the third system of pulley, third system pulley का वेलोसिटी रेशियो कितना होता है जी, सेवन होता है, हमेशा याद रखेंगे। पुली आ जाए तो सेवन मार दीजिएगा। मैकेनिकल एडवांटेज, मैकेनिकल एडवांटेज बराबर देखिए मैकेनिकल यानी एल ऊपर में रखेंगे, एल नीचे में रखेंगे, यानी लोड बटा क्या एफर्ट। यहाँ पर देखिए लोड बटा एफर्ट कहाँ है, तो ऑप्शन नंबर ए में भी है लोड बटा एफर्ट, और यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला होगा जी correct and perfect answer. Okay चलिए तो हमने 20 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए जो कि 2019 में पूछा गया था। 2020 में एग्ज़ाम नहीं हुआ था क्योंकि लॉकडाउन कोरोना वायरस के कारण 2020 में एग्ज़ाम नहीं हुआ था, इसलिए 2020 का क्वेश्चन नहीं दिया गया है। 2021 इवेंट का दिया गया तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में सोल्यूशन कर देंगे। ओके चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।